हमारी स्ट्रेंथ क्या है कि हमारे पास talented young manpower, skilled manpower बड़े प्रमाण पर है। Public private investment, F D I, foreign investment इस समय लाने की बहुत बड़ी आवश्यकता हमारे देश की इकोनॉमी की है। और दूसरी ओर विदेशों में क्या स्थिति है, मुझे अभी ये पंद्रह दिन में मैं अमेरिकन इन्वेस्टर के साथ करीब बारह पंद्रह हज़ार इन्वेस्टर के साथ मेरा इंटरेक्शन हुआ। फिर मेरा ऑस्ट्रेलियन इन्वेस्टर के साथ हुआ, वो भी सात आठ हज़ार लोग थे। फिर तीन दो दिन पहले मैंने uk के ये जो बड़ा उनका इकोनॉमिक चेम्बर था पूरे uk का, उनके साथ मेरा हुआ। तो वर्ल्ड में उनकी भी एक प्रॉब्लम है, ये विन विन सिचुएशन है। उनके डिपॉजिट्स पर, उनके वेल्थ पर उनको रिटर्न्स जो है वो कम मिलते हैं। अभी कोरिया में, साउथ कोरिया में ऐसा है कि बैंक में डिपॉजिट डालने से ब्याज मिलता नहीं, देना पड़ता है। अब जापान में भी यही स्थिति है, अमेरिका में भी डॉलर पे इंटरेस्ट दो परसेंट है और हमारे यहाँ सात आठ परसेंट है। तो स्वाभाविक रूप से हमारे यहाँ रिटर्न अच्छे हैं और इसलिए वर्ल्ड के इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर हिंदुस्तान में आना चाहते हैं। और हमारी स्ट्रेंथ क्या है कि हमारे पास talented young manpower, skilled manpower बड़े प्रमाण पर है, ह्यूज मार्केट है, बड़ी पॉपुलेशन है। और और आज हमारे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स वर्ल्ड में डंका पीट रहे हैं। दस डॉक्टर में से चार डॉक्टर यूएसए में भारतीय हैं। तो हमारे यहाँ ब्रेन बहुत अच्छा है, यानी होशियार लोग हैं और हमारे पास रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी है। और इसलिए हमारे यहाँ अगर हमने ठीक प्रकार से इनिशिएटिव लिया तो हम लोग एक्सपोर्ट हमारा बहुत बढ़ा सकते हैं और इंपोर्ट को हम लोग काफ़ी कम कर सकते हैं। हमको आने वाले समय में हमारी इंडस्ट्री को, हमारी इकोनॉमी को import substitute, cost effective, pollution free and indigenous, और उसके साथ रूरल ट्राइबल एग्रीकल्चर को प्रायोरिटी और रोजगार की निर्मित, आत्मनिर्भरता ही। अगर हर आदमी अगर आत्मनिर्भर बन जाएगा तो भारत आत्मनिर्भर बनेगा। हर आदमी अगर आत्मनिर्भर नहीं बनेगा, डिपेंड रहेगा सबके ऊपर, तो निश्चित रूप से इकोनॉमिक अड़चन में आएगी। तो अब इसीलिए जैसे मैंने कहा कि ये social micro finance institution simple methodology से छोटे छोटे लोगों को, कोई ई रिक्शा ले रहा, ई रिक्शा ले रहा, कोई ऑटो रिक्शा ले रहा है, कोई पापड़ बना रहे, कोई ये कर रहे, अचार बना रहे, छोटे छोटे उद्योगों को सपोर्ट कर रहा है। तो चार्टर अकाउंटेंट के सहयोग से मैं सोच रहा हूँ, उसके ऊपर विचार चल रहा है। तो धीरे धीरे इससे हमारी इकोनॉमी की ग्रोथ बढ़ेगी, रोजगार निर्माण होगा, गरीबी दूर होगी और एक्सपोर्ट बढ़ने के कारण, इंपोर्ट कम होने के कारण, इकोनॉमी मजबूत होने के कारण हम आत्मनिर्भर बनेंगे।